हाए किड्स में मे frying तिन्जय आध का लेशंस 6 करेंगे हम इस सेशन में हम अभेकस में कुछ नए प्रैक्रीस करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्रैक्रीस में है OUT कहिए करेंगे तो इदी आपको इन सीटों की requirement है तो आप talent india sl at the rates gmail.com पे mail कर सकते हैं ये सीट आपको mail कर दी जाएगी तो इसमें आप देखेंगे सबसे पहले कि पहला option में हमारी जो value है वो 9 है तो इसमें मैं आपको write down करके नहीं दिखाऊंगा इसमें मैं आपको value बताता जाऊंगा और इस तरीके से हम करीबन 100 lesson पूरे करेंगे तो इस lesson में हम इतना करेंगे तो यह देखें यहाँ पर हमारी value 5 है और plus 4 5 plus 4 9 और यह 0 यानि कि इसकी value total किया हुई 90 तो यहाँ पर हम यहाँ पर आप 90 write down कित देगा उसके बाद यह दूसरा option देखें दूसरा ओप्षन पर जो value वो वो 0 है बट यहाँ पर value 2 है यानि कि इसकी value क्या हुई 20 तो आप यहाँ पर 20 write down करेंगे उसके बाद तीसरा option में आप देखेंगे कि यहाँ पर value 0 है यहाँ पर value 1 and 1 11 तो यहाँ पर आप 11 write down करेंगे उसी तरीके से मैं 4th option पर आता हूँ यहाँ पर चौथा जो task है हमारा तो यहाँ पर value 5 और यहाँ पर value 2 1 and 1 5 plus 2 is equal to 6 sorry 7 और यहाँ पर value 1 है यहाँ पर 0 है यानि कि 7, 1 71 है इसकी value हो जाएगी है हमारी उसी तरीके से हम 5 पर टास्क को देखेंगे तो यहाँ पर value 5 है और 1 5 plus 1 is 6 then 0 यानि कि यहाँ पर value जो होगी हमारी 60 हो जाएगी छटे में देखा जाए तो यहाँ पर value 0 है यहाँ पर value 5 है यानि कि 5 plus यहाँ पर 1 यानि कि 5, 1 51 इसकी value होगी उसी तरीके से 7 में देखें तो इसमें इसकी जो value है 5 plus 4, 9 यहाँ पर 1 यानि कि 1 and 9 इसकी value हो जाएगी 91 हो गए उसके बाद हम आठवे टास्क को देखें तो यहाँ पर value जो है 5 plus 3 5 plus 3 is equal to 8 और यहाँ पर जो value है वो 1 है तो यह हो गए हमारा 81 9th नंबर टास्क को देखें तो यहाँ पर जो value है वो 0 है बट यहाँ पर value क्या है 2 घुल गए 2 यहाँ पर 0 याणे के वेल्यू क्या होई 22 & 0 उसी तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमारा value है 0 और यहां पर भी value हमारी 0 बत इस road पर देखें तो यहाँ पर value 1 है याणी के हमारी total value क्या आएगी 1 तो इस तरीके से हम आगे की वीडियो की practice session को थोड़ा जल्दी करने का कोशिज करेंगे और अपने mind को sharp करने के कोशिज करेंगे तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही हम अगले session में कुछ अलग practice करेंगे Thanks for watching this video